हाय एवरीवन, जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर महादेव। और मैं sarla intuitive tarot reader मैं फिर से एक रीडिंग लेकर आ गई हूँ और इस रीडिंग का थीम है आप मूल्यवान हो और इसका एहसास किस किस को होने वाला है। ओके, बहुत पावरफुल ये थीम मुझे यहाँ पर मतलब एक मैसेज मिला था जब मैं मेडिटेशन करती हूँ, ध्यान करती हूँ, तो बहुत आ, ये जैसे थीम आपको बहुत कुछ जैसे बताने की कोशिश कर रहा है यहाँ पर। ओके, और ये टाइमलेस रीडिंग है और पीके कार्ड रीडिंग है, आप इसे कभी भी देख सकते हो जब भी आपके सामने आता है। पाइल है pile number one and pile number two, इसमें से आपको एक पाइल चूज करना है बिल्कुल शांति से। नहीं कर पाते हो आप तो कोई बात नहीं, पूरी रीडिंग देखो आप। ओके, और पाइल का टाइम मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर देती हूँ, वहां पर जाकर क्लिक करके आप अपनी पाइल पे जा सकते हो। ओके, और thank you, thank you so much video को लाइक करने के लिए, comments करने के लिए और सब्सक्राइब करने के लिए। और जिसे भी पर्सनल रीडिंग चाहिए, मैंने अपना व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर रखा है, तो वहां से आप देख सकते हो। ओके, तो मैं यहाँ पर आपको पाइल बताना चाहती हूँ, मैं फिर बता रही हूँ आपको, अगर पाइल चूज नहीं कर पा रहे हो आप, ठीक है, तो आप पूरी रीडिंग देखो। जो मैसेज आपकी सिचुएशन से मैच हो रहे हैं, रेजोनेट हो रहे हैं, उन्हें आप रख लो। अगर नहीं हो रहे हैं तो वो किसी और के लिए आप छोड़ सकते हो। ठीक है, तो ये है pile number one, the story teller. Pile number one, okay, the story teller. Okay, and pile number two है spirit of gratitude. Pile number two, spirit of gratitude. आप कितने मूल्यवान हो इसका एहसास किस किस को होने वाला है। ओके, पाइल नंबर टू, ठीक है, तो I hope आपने अभी तक अपनी पाइल चूज कर ली होगी। तो मैं रीडिंग स्टार्ट करती हूँ पाइल नंबर वन से। हाय पाइल नंबर वन, तो जिसने भी ये आ, कार्ड चूज किया है द स्टोरी टेलर का, उसकी रीडिंग मैं यहाँ पर स्टार्ट कर रही हूँ। और पाइल नंबर वन, प्लीज वीडियो को लाइक कमेंट सब्सक्राइब आप जरूर करना। और जिसे भी पर्सनल रीडिंग चाहिए, मैंने अपना व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर रखा है, तो वहां से आप देख सकते हो। Okay, pile number one, okay, आप मूल्यवान हो और इसका एहसास किस किस को होने वाला है। सबसे पहले तो मैं यहाँ पर ये बता दूं आपको पाइल नंबर वन कि सबसे पहले एहसास किसको होने वाला है, ये खुद आपको होने वाला है। पता है किस रूप में आपको ये यहाँ पर एहसास होगा कि आप कितने, मतलब आपके अंदर कितना हुनर है। ओके, मतलब आपकी आपके, मैं मैं बताऊं आपको कि आप अपने शब्द, ठीक है, अगर आप अपने शब्दों को सही तरीके से आप बिठाते हो, मतलब आप, मुझे ऐसा लग रहा है आप कोई राइटर हो, ओके, या आपको लिखने का बहुत शौक है, या आ, मतलब रीड करने का बहुत ज़्यादा शौक है, और आप बहुत ज़्यादा मतलब सोचते हो कि मैं आ, मैं अपने अपने विचारों को, ठीक है, अपने शब्दों में कब रख पाऊंगा यहाँ पर। आ, मतलब कहने का मतलब यहाँ पर है कि आप, आपके जो विचार हैं, आप क्या सोचते हो, आप अपने आप को कैसा बदलना चाहते हो, या समाज के लिए जैसे कुछ करना चाहते हो, या कुछ कर नहीं पाए हो यहाँ पर, मतलब कुछ ऐसी चीजें, कुछ ऐसी भावनाएं हैं, कुछ ऐसे विचार हैं आपके जो बहुत चेंज ला सकते हैं, ओके, और ये आपके भीतर भी चेंज ला सकते हैं, ओके, और ये बाहर बाहर लोगों पर भी इसका प्रभाव बहुत बारीकी सी रूप में यहाँ पर पड़ने वाला है, ओके। आपके विचार कुछ इस तरीके से हैं कि मतलब वो लोगों के ऊपर बहुत बड़ी छाप छोड़ सकते हैं, ओके। तो यहाँ पर जैसे कहते हैं ना कि आप अपने आप अपनी भावनाओं को, ओके, जो भी मुझे ऐसा लग रहा है ना, आप स्टोरी, ओके, आप जैसे कहते हैं ना कि किसी भी चीज को बहुत सटीक रूप में बिठा देना, ओके, कम शब्दों में कुछ कहानी को कह देना, जैसे कहानी ना कहकर उसका सारांश बता देना कुछ शब्दों में, ठीक है। तो यहाँ पर वो चीजें मुझे यहाँ पर नजर आ रही हैं। पाइल नंबर वन, आप बहुत अच्छे, जैसे कहते हैं ना कि आप, आपकी जो अंदर के विचार है, अंदर की जो क्रिएटिविटी है, ओके, वो बहुत बारीकी से आपकी उभर कर यहाँ पर आने वाली है। इस वजह से जैसे कहते हैं ना कि आपको भी एहसास होगा, ओके, आपको भी एहसास होगा इस बात का कि आप कितने मूल्यवान हो, जैसे आपकी कोई कीमत नहीं है। जैसे कहते हैं ना कि सच्चाई की, पवित्रता की कोई कीमत नहीं होती, वो मूल्यवान होते हैं। मुझे ऐसा लग रहा है ना, आप अपनी तमाम विचार, ओके, आप अपनी तमाम खूबसूरती, जितनी भी खूबसूरती है, जितनी भी पवित्रता है आपके अंदर, जो भी आपने अनुभव किया है, जैसे आप उसको है ना, उसको अब व्यक्त यहाँ पर करने वाले हो, ओके। जैसे आप, मैं सच बताऊं ना, आप अपनी जो अभी तक छुपा हुआ था आपका, वो जैसे कहते हैं ना कि अब एक खुली किताब के रूप में वो उभर कर सबके सामने आप लाना चाहते हो, ओके। और यहीं से, सच में यहीं से बताऊं कि यहीं से आपकी, आप कितने मूल्यवान हो, ओके, आप अंदर से के, कैसे हो, भीतर से कैसे, जब तक कोई इंसान खुलता नहीं है, अपने विचारों को व्यक्त नहीं करेगा, या चाहे वो कैसे भी करे, अपने लिख कर करे या बोल कर करे या कैसे भी करे, चाहे अपनी क्रिएटिविटी के रूप में, लेकिन वो चीजें अब आपकी बाहर आ रही हैं पाइल नंबर वन। इससे पता चल रहा है कि आप कितने मूल्यवान हो, ओके। मुझे ऐसा लग रहा है ना कि अभी तक आप अपने, जैसे कहते हैं ना कि जिंदगी के कुछ ऐसे रहस्य, कुछ ऐसे किताब, मुझे ऐसा लग रहा है आप आ, लिखते भी हो, जैसे कहते हैं ना कि डेली का कुछ लिखते हो आप अपनी नोटबुक में, ठीक है। तो शायद आपने लिखना बंद कर दिया था पाइल नंबर वन, तो बोला जा रहा है कि आप जो भी लिखते हो, डेली का जो भी लिखते हो, उसे आप फिर से लिखना स्टार्ट करो। जितना आप लिखोगे, ठीक है, लिखकर अपने विचारों को व्यक्त करोगे, अपनी भावना का, उतनी क्रिएटिविटी आपका आपका स्वरूप वहां पर निखर कर साम, सबके सामने यहाँ पर आएगा। और फिर उस बात का एहसास आपको भी होगा और उसका जैसे आपके जो विचार है दूसरों के ऊपर बहुत प्रभाव छोड़ेंगे। आप बड़े प्रभावशाली हो, बहुत अट्रैक्शन है पाइल नंबर वन आपके अंदर, ओके, क्योंकि ये की, ओके, जितना आप लिखोगे अपनी चीजों को उतना जैसे भाग्य आपका साथ देगा, भाग्य आपका चमकेगा। यहाँ पर आपके भाग्य के दरवाजे यहाँ पर खुलेंगे। जैसे आप है ना अभी तक किताब में, जैसे कहते हैं ना कि किताब खाली है आपकी, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि थोड़ा सा इनबैलेंस वाली ऊर्जा को भी मैं यहाँ पर देख रही हूँ पाइल नंबर वन। तो कलर, ओके, कलर के साथ आप काफी अपना अपने आप को मिक्स कर रहे हो, बहुत बहुत अपने आप को है ना तरह तरह के रंगों के साथ आप अपने आप को जोड़ने की कोशिश कर रहे हो, मिक्स करने की आप कोशिश कर रहे हो पाइल नंबर वन, ओके। तो यहाँ पर अब मैं टेरो से देखूंगी, कार्ड से। पाइल नंबर वन, आप मूल्यवान हो, ओके, इसका एहसास किस किस को होने वाला है। पाइल नंबर वन, इसका एहसास मतलब जैसे जैसे आप अपने आप को खोलोगे, अपने अपनी बात को, अपने विचारों को, अपने रहस्य को खोलोगे, वैसे वैसे आप मूल्यवान बनते चले जाओगे, ओके। पाइल नंबर वन, आप मूल्यवान, इसका एहसास किस किस को होने वाला, okay. <laughs> Pile number one, three of cups. सबसे बड़ी बात यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है पाइल वन, पाइल नंबर वन कि आप अपनी है ना जैसे किसके साथ आपको खुशी मिलती है, ठीक है, किसके साथ आपको जैसे कहते हैं ना कि मन है ना, मन हमारा किसके किसके साथ अच्छा हमें फील होता है, जैसे होता है ना हमारे फैमिली होते हैं, फ्रेंड्स होते हैं, है ना, इनके साथ किसके साथ आपकी ट्यूनिंग ज़्यादा अच्छी बैठती है, ओके। तो यहाँ पर शायद आप जैसे कहते हैं ना कि आप अपने आप को किसके साथ खुश रहने का आ, मन करता है आपके साथ, है ना, किसके साथ टाइम स्पेंड करने का मन करता है आपके साथ यहाँ पर, तो शायद आप उस चीज को, आप उस चीज से अपने आप को पीछे की तरफ धकेलते थे, ओके, पीछे पीछे की तरफ लेते थे, शायद आप अपने आप को वहां पर खोल नहीं पाते थे कि आपके ये इस पर्सन के साथ मुझे काफी अच्छी फीलिंग्स आती है, इसके साथ मेरी एक अजीब सा मैं एक एक खुशी को मैं महसूस करता हूँ, ओके, जो कि आपके आपकी जैसे कहते हैं ना रूह को छूता है, आपकी आत्मा को छूता है। और जब हमारी रूह, हमारी आत्मा वहाँ पर जब है ना खुश होने लगती है तो बहुत सारी चीजें हमारी खुलकर बाहर आने लगती है। आपका सबसे बड़ा रहस्य क्या है? आपका हैप्पी रहना, खुश होना। जितना आप खुश रहोगे, जितना आप हैप्पी रहोगे, ओके, जिसके साथ आपको आ, अच्छा मतलब हैप्पीनेस मिलती है, एक खुशी मिलती है, एक जैसे कहते हैं ना कि हाँ इसके साथ मैं खुलकर बात कर सकता हूँ, इसके साथ खुलकर मैं अपना जीवन व्यतीत कर सकता हूँ, इसके साथ मुझे बहुत एक अलग सी ऊर्जा को महसूस करता है। तो आपको उसके साथ थोड़ा सा टाइम स्पेंड, ओके, उसके साथ आपको करने की जरूरत है, ओके। तो एक ये बहुत बड़ा आपका रहस्य pile pile number one, okay, कि आप मूल्यवान हो। आपकी जैसे कहते हैं ना कि मैं सच बताऊं ना, आपकी कीमत जितना आप खुलोगे, अब खुल रहे हो आप यहाँ पर, तो आप जब हम खुलते हैं, अपनी फीलिंग को शेयर करते हैं किसी के साथ भी जिसके साथ अच्छा लग रहा है, तो वहां पर जैसे आपके रिश्ते, ओके, आपके रिश्तों में आ, मतलब एक ऐसा एक ऐसा मोड़ आ रहा है जहां पर आपके रिश्तों में बहुत एक जैसे कहते हैं ना कि अटूट संबंध, ओके, अटूट संबंध यहाँ पर बनने वाला है। पाइल नंबर वन, आप अपने रिश्तों में काफी मात खा चुके हो, जैसा आपने दिया है वैसा मिला नहीं है, लेकिन यहाँ पर अब मिलेगा आपको, क्योंकि आप अपनी फीलिंग को शेयर नहीं करते थे, आप जैसा आप चाहते थे वैसा आपको मिल नहीं पा रहा था, क्योंकि आप अपनी जैसे दबा कर रखते थे, आप अपने अंदर खुलकर बोल नहीं पाते थे, लेकिन अब खुल रहे हो, आप मूल्यवान हो, ओके। ये जैसे कहते हैं ना कि जितना आप खुलोगे उतना आपकी आपकी कीमत का एहसास होगा, मतलब प्यार के बदले प्यार, ओके। आप प्यार अब देने पर आ रहे हो तो आपको भी बदले में प्यार मिल रहा है, और इस बात का एहसास, इस बात का एहसास आपको भी होने वाला है और सामने वाले पर्सन जिसके साथ आप खुश रहना उसको भी होने वाला है। यहाँ पर बहुत बड़ा सेलिब्रेशन, ओके, गेट टुगेदर। और आप अपनी, सच बताओ ना, आप अपनी खुशी है ना, खुशी को ढूंढ ढूंढ रहे थे, मुझे ऐसा लग रहा है वो खुशी जैसे आपको मिल चुकी है या मिलने वाली है, ओके, जिसकी वजह से आपको एहसास होगा कि आप कितने मूल्यवान हो, ओके। जब कहते हैं ना कि टिट फॉर टैट, मतलब जैसा दोगे वैसा लोगे, मैं गलत नहीं बोल रही हूँ यहाँ पर। आप पीछे हट रहे थे, इन सब चीजों से पीछे भाग रहे थे, खुल नहीं रहे थे, लेकिन अब खुलोगे, और जब खुल रहे हो तो बेशुमार प्यार, okay, celebration, enjoy, get together, सब आपकी तरफ यहाँ पर आ रहा है पाइल नंबर वन, ओके। और इसका एहसास, सच बताओ ना, जब आप अपनी प्यार को व्यक्त करते हो, अपनी भावनाओं को व्यक्त करते हो, विचार करते हो, वो आप, वो आपकी सच्चाई है, वो आपकी ऑनेस्टी है, वो आपकी पवित्रता है कि आप कितनी किसी की केयर करते हो, कितना किसी को प्रेम, आपके दिल में कितना प्रेम बसा पड़ा है। सच्चाई देखो, हम छुपाएंगे, किसी से हम प्रेम करते हैं, हम छुपाएंगे तो उसको, उसे नहीं पता चलेगा हमारी फीलिंग्स का, हमारे वजूद का। अब आप बाहर निकाल रहे हो तो उन्हें एहसास हो रहा है कि आप कितने मूल्यवान हो। Okay, pile number one, okay. <laughs> Pile number one, okay, आप कितने मूल्यवान हो। देखो मैंने यहाँ पर एक एक ही थीम निकल कर आ रहा है। आ, सच बताऊं कि जितना आप अपने आप को खुल रहे हो उतने आपकी कीमत का, जैसे कहते हैं ना कि आपके अंदर कितनी हुनर छुपा हुआ है, ओके, कितना आप ज़िंदगी में कितना आप आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ सकते हो, कितना आप अचीव कर सकते हो, चाहे वो रिश्ते हो, चाहे करियर हो, ओके, चाहे आपके खुद के ड्रीम से ही क्यों ना हो। यहाँ पर आप बहुत, आपके कुछ ऐसे सपने थे जो अभी तक आपने दिल में सजा कर रखे हुए थे, लेकिन उन्हें आप जैसे उन्हें उन्हें आप बाहर नहीं निकाल पा रहे थे। आप उनको जैसे कहते हैं ना कि एक आ, सही दिशा आपको शायद मिल नहीं रही थी, ओके। लेकिन जब आप अपने आप को ओपन कर रहे हो, खोल रहे हो यहाँ पर, तो जैसे यहाँ पर आपकी, आप कितने मूल्यवान हो, ओके, मूल्यवान का यहाँ से पता चल रहा है आपका, ओके। यहाँ पर अब आपको खुद को भी इस बात का एहसास होगा, ओके। लेकिन यहाँ पे पता है, पहले आप अपने आप को हर चीज को, मैं सच बताऊं ना, कभी-कभी किसी की ऊर्जा ऐसी होती है कि एक टाइम अलग होता है कि हमें एक टाइम पर अकेले रहकर काम करना पड़ता है, और एक एक समय ऐसा होता है कि हमें सबके साथ मिलजुल कर आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ना पड़ता है, ओके। तो आप क्या कर रहे हो ना, अकेले में जैसे अकेले में जो जितना करना था आपको फेस करना था वो कर चुके। अब आप अपनी लाइफ को जैसे है ना, अपनी खुशियों को, आप, आपकी लाइफ में जो भी सेलिब्रेशन आ रहा है उसके, उसको है ना सबके साथ आप एंजॉय कर रहे हो यहाँ पर। और आपकी सक्सेस है ना, आपकी खुशी, ओके, आपकी पवित्रता को देखकर, और आपके जैसे कहते हैं ना कि बहुत कुछ आप, मुझे ऐसा लग रहा है ना भविष्य में आप बहुत कुछ बड़ा भी अचीव करोगे यहाँ पर। उससे इस बात का एहसास होगा आपको कि आप कितने मूल्यवान हो, ओके। यहाँ पर बहुत जैसे कहते हैं ना कि आपको मूल्यवान की मैं बात करूं यहाँ पर, आपको बहुत आ, लोगों का साथ मिल रहा है, सपोर्ट मिल रहा है बहुत, मतलब यहाँ पर आप आ, एक जैसे कहते हैं ना कि लोग जब सपोर्ट उसी को करते हैं कि जो जिसको वो पहचान जाते हैं, जिसकी जिसकी कीमत का एहसास हो जाता है कि नहीं ये पर्सन में कुछ अलग बात है, कुछ अलग स्पार्क वाली एनर्जी है, ये पर्सन जैसे सबको साथ लेकर चलना चाहता है, इस इस पर ये पर्सन सबके लिए है। जैसे आप, मुझे ऐसा लग रहा है ना एक लीडर के फॉर्म में आप आगे आने वाले हो, ओके। जैसे उन लोगों को सच बताऊं ना मैं, क्योंकि अब आप खुल रहे हो तो आपकी आ, आपका मूल्य सबके सामने आ रहा है, आपकी कीमत का एहसास हो रहा है, आपकी आपके जोश का, आपके जुनून का। मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आपको लोग एक लीडर के रूप में देखेंगे, ओके, वो आपको आगे की तरफ रखना ज्यादा पसंद करेंगे क्योंकि आप एक मूल्यवान हो, ओके। जैसे सच बताऊं ना, यहाँ पर आप आपको बहुत लोगों से सपोर्ट मिलेगा और लोगों का प्यार भी यहाँ पर मिलेगा, क्योंकि उनको आपकी कीमत का और आप कितने मूल्यवान हो। जैसे किसी की मूल्यवान कौन होता है, है ना, कि जिसके अंदर सब कुछ होता है, सब कुछ होता है, प्रेम होता है, भगवान का आशीर्वाद होता है, ब्लेसिंग्स होती है, उसका एक लाइफ पर्पस होता है, अपनी जिंदगी में वो कुछ करना चाहता है, ओके, और लोगों की भलाई की काम करना, लोगों का साथ लेकर यहाँ पर करना है। तो जब कोई इंसान, कोई सोल जब समाज के लिए, दूसरों के लिए बेहतर करने के लिए जब आगे चलता है तो ईश्वर उसका साथ जरूर देता है और उसको उसके करियर में सक्सेस, सफलता जरूर मिलती है, क्योंकि वो मूल्यवान होता है। उसकी जैसे आ, उसे जब कोई इंटेंशन सही होती है, प्योर होती है, तो उसे कोई नहीं रोक सकता आगे बढ़ने से। सेम यहाँ पर वही है, बहुत बड़ी सक्सेस, बहुत बड़ी सफलता आपको मिलेगी। Okay, and <laughs> ten of cups. मैं क्या बोलूं आपको यहाँ पर, पाइल नंबर टू, ये pile number sorry pile number one, आप कितने मूल्यवान हो। सबसे बड़ी बात यह है कि आप है ना पब्लिक पब्लिक जैसे जहाँ आप जिस सोसाइटी में रहते हो, समाज में रहते हो, ओके, या आप अपने करियर में आ, कितनी आ, क्या कर रहे हो, आपके करियर में मतलब यहाँ पर अभी तक आपको साथ नहीं मिल रहा था, सपोर्ट नहीं मिल रहा था, फैमिली का साथ नहीं मिल रहा था, सपोर्ट नहीं मिल रहा था, लेकिन जैसे कहते हैं ना कि जब हमारी आ, हमारी फैमिली वाले या हमें जो कमज़ोर समझते हैं, चाहे करियर प्लेस पे ले लो जहाँ हम वर्क करते हैं, काम करते हैं, वो हमें कमज़ोर समझते हैं, ओके। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि अब जैसे कहते हैं ना कि आपका है ना, आप कितने मूल्यवान हो, इसका एहसास आपकी फैमिली को भी होने वाला है और आप मतलब आप जिस करियर में जिन लोगों के साथ आप रहते हो उनको भी एहसास होने वाला है इस बात का कि मैं कि सबसे बड़ी बात यह कि उनको क्या फील होने वाला है कि उन्हें पता है क्या फील होगा कि आपके ऊपर तो ईश्वर की ब्लेसिंग्स हैं, ओके, तभी इतने लोगों का साथ, इतने लोगों का सपोर्ट आपको मिल रहा है यहाँ पर। अदरवाइज जैसे कहते हैं ना कि अकेले तो अकेले अकेले रहकर, है ना, जब कुछ हम आ, देखो आध्यात्मिक जर्नी वगैरह ये सब चीजें अकेले ही करनी पड़ती है, लेकिन जब समाज के लिए कुछ करना होता है ना तो अकेला बंदा कुछ नहीं होता। एक पूरी एक टीम वर्क, पूरा एक आ, मतलब एक गठबंधन किया जाता है और आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ा जाता है। तो आप करियर में पॉलिटिक्स में जाना चाहते हो, कुछ भी नया करना चाहते हो आप यहाँ पर, तो उसमें बहुत बड़ी सक्सेस, सफलता आपको मिलेगी यहाँ पर, ओके। आप कितने मूल्यवान हो, ओके, इस चीज का एहसास आपके करियर में जब आपको बहुत बड़ी सक्सेस मिलेगी तो ये एहसास आपकी फैमिली वालों को भी होगा, ओके। और आपकी फैमिली, सच बताऊं ना, आपकी फैमिली में आपको बहुत प्यार, बहुत सपोर्ट, और बहुत सारी ब्लेसिंग्स आपकी तरफ यहाँ पर आ रही हैं। ओके, आपकी फैमिली में भी मैं एक आ, एक अच्छा खासा एक जैसे कहते हैं ना कि एक रिलेशन, ओके, रिलेशन में मुझे ऐसे लग रहा है ना बहुत सारी गांठें बंधी हुई थी आपके रिलेशन में, जैसे आ, वो गांठें है ना यूनिवर्स एंजल्स, वो जैसे कहते हैं ना एक एक करके एक एक करके खोल रहे थे। ओके, तो उसमें काफ़ी आपको परेशानी, काफ़ी दिक्कत, इन सब का सामना भी आपने किया है। ओके, तब ये जैसे कहते हैं ना कि जब हम बहुत बड़ी दिक्कत, परेशानी या बहुत बड़ी एक जैसे कहते हैं ना कि टाइम पीरियड से हम बाहर की तरफ निकलते हैं। ओके, बहुत कुछ हमें फेस करना पड़ता है, चाहे वो रिश्तों में हो, चाहे फैमिली में हो, चाहे करियर में हो, चाहे लव लाइफ में क्यों ना हो। जब बहुत कुछ चीज़ों को हम जैसे एक एक करके गांठों को खोलते खोलते और एक टाइम पर एक जब कहते हैं ना कि लास्ट टाइम आ जाता है, सबका जैसे कुदरत ने सबका निर्धारित कर रखा है, तो वो समय होता है, ठीक है। तो समय आपका, समय अब आपका यहाँ पर यही है कि अब आपकी जीत डेफिनेटली निश्चित है। यहाँ पर आपको जैसे कहते हैं कि अब आपकी कीमत, कीमत का एहसास लोगों को होगा, क्योंकि आप करियर में बहुत कमाल धमाल मतलब कुछ यहाँ पर आप करने वाले हो, जिसका एहसास और जिसकी, जिसका जैसे कहते हैं ना कि जब हमारी, हमें करियर में सक्सेस मिलती है, सफलता मिलती है, तो उसका प्रभाव हमारी फैमिली पर भी आता है यहाँ पर। तो आपकी फैमिली में भी बहुत आप, आप, आपको अलग से ही एक नज़रों से देखा जाएगा। ओके, और बहुत प्रेम और उसका प्रभाव जो आपको मिल रहा है करियर्स के रूप में, उसका प्रभाव आपकी फैमिली पर भी आ रहा है। आपकी फैमिली में भी बहुत अबंडेंस, ब्लेसिंग्स, खुशियां आपकी तरफ यहाँ पर आ रही हैं। <coughs> ओके, मुझे ऐसा लग रहा है आपका कुछ बहुत बड़ा ड्रीम है, एम है, तो आप उसकी तरफ यहाँ पर जा रहे हो। ओके, और उसमें आपको बहुत बड़ी सक्सेस, सफलता, और आपको जैसे आपके जैसे आप कितने मूल्यवान हो, कितने होनहार हो आप यहाँ पर, कितने इंटेलिजेंट हो, कितने क्रिएटिव हो आप यहाँ पर, कि आपने इतनी बड़ी सक्सेस, इतनी बड़ी सफलता आपने अचीव यहाँ पर कर ली है या करने वाले हो आप यहाँ पर। ओके, नहीं, यहाँ पर आप कितने मूल्यवान हो इसका एहसास किसको होने वाला है भाई। यहाँ पर तो मैं सच बताऊँ ना, Earth connection and life force, आपकी लाइफ में है ना बहुत बड़ा चेंजेस, बहुत बड़ा बदलाव यहाँ पर आने वाला है। मुझे ऐसा लग रहा है ना कि जैसे आप अपने आप को प्रूफ नहीं कर पा रहे थे, सच बताओ ना कि जैसे आपका कुछ रुके हुए से थे आप यहाँ पर। ओके, तो वो जैसे रुका हुआपन था ना आपका, जहाँ पर आप अपनी अपनी, अपने हुनर को ही, अपनी क्रिएटिविटी को ही और आप उसे जैसे कहते हैं आगे नहीं बढ़ पा रहे थे, तो यहाँ पर एक फोर्स है आपके लिए, ओके, जो बहुत बड़ा चेंजेस, बहुत बड़ा सपोर्ट आपके लिए यहाँ पर आ रहा है। और मतलब आप अकेले नहीं हो इस जर्नी में, मैं पहले भी बता दूं, अकेले नहीं हो इस जर्नी में, पूरी टीम आपके साथ में यहाँ पर है और बहुत खुशी खुशी आप उसको लेकर आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ रहे हो। ओके, अर्थ कनेक्शन, हम्म, आप पाइल नंबर वन, आप है ना, मतलब आपकी डेफिनेटली आपका कुछ आ, एक लाइफ पर्पस तो है आपका, ओके, और उस लाइफ पर्पस को जैसे आप अचीव करते हुए मुझे यहाँ पर नजर आ रहे हो। और जब हम कोई बहुत आ, अपनी लाइफ में बहुत बड़ा चेंज लेकर आते हैं, बहुत बड़े मेजर बदलाव से यहाँ पर गुजरते हैं, ओके, तो उसे जैसे कहते हैं ना कि वो वो चीज़ हम जब पा लेते हैं, है ना, तो वहाँ से हमें एहसास होता है, हमें फील होता है कि हम हम कितने मूल्यवान हैं, हमारी एक्चुअल में कीमत क्या है। आप पहले शायद अपनी कीमत का कीमत यहाँ से पैसों पर मत लगाना, आप यहाँ पर आप अपनी जैसे कहते हैं ना कि वैल्यू, अपनी वैल्यू मतलब सेल्फ रिस्पेक्ट, ओके, आप शायद उस चीज की तरफ आप जा नहीं पा रहे थे, ओके। और जब हम अपनी वैल्यू बनाने पर आते हैं, अपनी कीमत, जैसे ज़ीरो, एक टाइम पर शायद आप ज़ीरो भी रहे हो, लेकिन अब आने वाले टाइम में आप हीरो हो, ये बात नोट करके आप रख लो। ज़ीरो से हीरो, इसको चेंज करने में काफ़ी समय आपको लगा है और आप कितने मूल्यवान हो, जो कोई सोल अपने आप को, ठीक है, अपने आप को बिल्कुल जीरो से उठाकर, है ना, बिल्कुल ऊपर की तरफ लेकर जाती है, एक्चुअल में उसकी कीमत तभी पता चलती है। आपकी कीमत का एहसास लोगों को होने वाला है और लोग आपको अब यहाँ पर जैसे कहते हैं ना कि आप आगे हो, लोग आपके पीछे पीछे भाग रहे हैं यहाँ पर, ओके। <laughs> बहुत पाइल नंबर टू यहाँ पर, ओके। पाइल नंबर वन जो मैंने यहाँ पर बोला, आप बहुत आ, आपको जैसे कहते हैं ना कि आपका, आप किसी बहुत बड़े मकसद है आपका, बहुत बड़ा कुछ ऐसा रोल है डेस्टिनी का और या समय का या किस्मत का, जो वहाँ पर एक उस तरफ जा रहे हो तभी एक जैसे कहते हैं ना कि एक फोर्स है, ओके, एक फोर्स है आपकी तरफ यहाँ पर जो बहुत बड़ा मेजर चेंज और बदलाव लेकर यहाँ पर आ रहा है, ओके। और सबसे बड़ा जैसे कहते हैं ना एक एक चेंज आपको आपके भीतर से यहाँ पर नजर आ रहा है। और इस बा, बात का एहसास आपको भी होगा यहाँ पर कि आप कितने ब्लास्ट हो, आप आप जितना आप अपने आप को जैसे कहते हैं ना कि आपकी आपकी खुद की नज़रों में आप अपने आप को बहुत कम बहुत कम लेते थे, ओके। लेकिन इस बात का एहसास आपको यहाँ पर होगा कि आप पहले की तरह पहले की तरह नहीं हो अब यहाँ पर। अब आप मूल्यवान हो, आप बहुत ब्लेस्ड हो, बहुत ओल्ड सोल हो आप यहाँ पर, ओके। और आपको सब पता है यहाँ पर, आपको सब पता है क्योंकि जैसे यहाँ पर आप आपके साथ भोलेनाथ की भी ब्लेसिंग्स हैं, ओके। आपकी थर्ड आई एक्टिव है, आपकी इंट्यूशन आपको बहुत ज़्यादा गाइड करती है, आपकी अंतरात्मा से आप बहुत ज़्यादा कनेक्ट हो, ओके। और जितना ज़्यादा मैं यहाँ पर अभी यही कहूँगी कि जितना ज़्यादा आप अपने ऊपर विश्वास करोगे, अपनी इंट्यूशन की सुनोगे, ओके, उतनी ही ज़्यादा आपको आपके आप कितने आपके अंदर हुनर छुपा हुआ है, ओके, आप कितने मूल्यवान हो, ओके, आपकी कोई कीमत नहीं है यहाँ पर। आपकी, मैं सच बताऊँ ना, कीमत उसकी होती है जिसकी जिसे बहुत कम उसमें तोला जा सकता है, ठीक है। यहाँ पर तोलने नापने की बात नहीं हो रही है, ओके। मूल्यवान जिसकी कोई कीमत ही नहीं, जिसकी कोई कीमत का मतलब मतलब बेशकीमती, okay. Trusting heaven. Pile number one, यहाँ पर आर्केंजल माइकल, ओके, मैं स्टार्टिंग से ही यहाँ पर बोल रही हूँ। आर्केंजल माइकल आपकी आपके जैसे कहते हैं ना कि आपके भाग्य का ताला, ओके, भाग्य का ताला, आपके छुपे हुए रहस्य, वो आर्केंजल माइकल की ब्लेसिंग से ही खुले हैं यहाँ पर, ओके। एंजल्स, सच बताओ ना, अभी तक जैसे कहते हैं ना कि आप मूल्यवान हो, आप अपनी कीमत क्यों लगा रहे हो, ओके। मुझे ऐसा लग रहा है आप बहुत ज़्यादा कंपेरिजन दूसरों से करते हो, अपने आप को बहुत कम उसमें देखते हो, आपने अपने आप को। मैं एक बात ये भी बता दूं कि जैसे थोता चना बाजे घना, ओके, ये भी सन, सुना है कि जिसके अंदर कुछ भी नहीं है लेकिन वो अपने आप को इतना बड़बोला, जिसको कहते हैं ना बड़बोला, इतना बोलता है मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, और आपके अंदर तो है और आप फिर भी नहीं कर पाते हो, ना दिखा पाते हो, ना बता पाते हो। आर्केंजल माइकल, आर्केंजल माइकल ने बस आपकी क्या करा, आपकी आपको एहसास दिलाया है, कि आप बेशकीमती हो, आपकी कोई कीमत नहीं है, आप मूल्यवान हो। आप मन, मन से जितना आप अपने आप को खुश रखोगे, है ना, मन को जितना आप शांत रखोगे, उतनी ही ज़्यादा आपको आपकी, आप कौन हो, ओके, आपके मूल्य जैसे उसका कोई, आ, उसकी कोई कीमत नहीं है, उस चीज़ का एहसास आपको होगा यहाँ पर, ओके, और साथ में लोगों को भी होगा। ओके, मैं चक्रा से देखती हूँ। Pile number two, sorry pile number one, मैं कंफ्यूज हो जाती हूँ। <laughs> ओके, कंफ्यूज नहीं, मतलब निकल जाता है वो, तो आप देख लिया करो उस चीज़ से। Okay, enlightenment and four cards आए हैं यहाँ पर, completion, patience and release. Yes, pile number one, आप कितने मूल्यवान हो इसका एहसास किस किस को होने वाला है। ओके, जैसे कहते हैं ना कि <laughs> अभी तक मुझे ऐसा लग रहा है ना, आप अपनी ही परेशानी में आ, लगे पड़े थे। ओके, जैसे आप, मुझे ऐसा लग रहा है ना, आप अपना ही जैसे आध्यात्मिक जर्नी पर भी हो सकते हो अभी तक। आप कुछ चीज़ों को जैसे आपको आ, जैसे कहते हैं ना कि हमारी, हम कितने आ, हम कितने कीमती हैं, ओके, और हमें अपने अंदर की खूबसूरती, अपने, अपने विचार, अपनी भावनाओं को व्यक्त करने के लिए इसको जैसे वो चीज़ें आपके अंदर दबी हुई थी, ओके, और जैसे मुझे ऐसा लग रहा है ना कि वो कुछ ऐसी चीज़ें थी, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा इमोशनल, ओके, तो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस, बर्डन, एंजाइटी, ये कुछ ऐसा ड्रामा आपका पास्ट का जिसमें आप घिरे हुए थे, ओके, और जैसे उसकी वजह से आपकी, आप अपने, आप अपनी मूल्य है ना, आप अपने, अपने आप को ही जैसे ज़ीरो अपने आप को वहाँ पर देख रहे थे ज़ीरो के उसमें, लेकिन यहाँ पर जब कहते हैं ना कि सब कुछ रिलीज हो जाता है, कंप्लीट हो जाती है चीज़ें यहाँ पर, ओके, तब क्या होता है जब आपकी आ, के ईश्वर, जितना आप अपने आप को आ, अकेला समझ रहे हो, जितना आप अपने आप को कम समझ रहे हो, आप ऐसे हो नहीं, आप कितने मूल्यवान हो। मूल्यवान तो आप इतने हो यहाँ पर कि जिसकी जिसके साथ एंजल्स है, ईश्वर है, परमात्मा है, जिसके साथ उनकी ब्लेसिंग्स है, वो खुद रास्ता दिखा रहे हैं आपको यहाँ पर। जितना भी आपको रिलीज करना था, ओके, जितना भी आपको कंप्लीट करना था, वो सब जैसे आपसे वो करवा रहे थे, जैसे गांठें धीरे धीरे खुल रही थी आपकी, ठीक है, तो वो जैसे कंप्लीट हुई है यहाँ पर, ओके। और एक बहुत बड़ी जैसे एंजल्स ऑफ यूनिवर्स की ब्लेसिंग से आप बहुत बड़ी सक्सेस को, ओके, आप अचीव करने वाले हो। अब आपको पता चलेगा कि जैसे कहते हैं ना कि जब हम कुछ ऐसा कार्य कर देते हैं, कुछ ऐसी आ, आ, कुछ ऐसा जैसे हमारी लाइफ में जिसकी वजह से बहुत बड़ा चेंज हो जाता है, बदल जाता है, हमारा भाग्य किस्मत बदल जाती है, ऐसा कुछ हम कर देते हैं, तब यहाँ पर क्या होता है, तब आपकी कीमत का एहसास होता है कि आप कितने मूल्यवान हो। ओके, और तब आप आगे आगे <laughs> और लोग आपके पीछे पीछे, कहते हैं ना कि चमत्कार को नमस्कार है, तो बस वही आपने किया है पाइल नंबर वन। ओके, तो पाइल नंबर वन मैं इस रीडिंग को यहीं पे क्लोज करती हूँ। आई होप आपसे रेजोनेट हो, अगर होती है तो please like comment subscribe and thank you, thank you so much and bye. जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर Mahadev. Hi pile number two. तो पाइल नंबर टू जिसने भी स्पिरिट और ग्रेटिट्यूड का कार्ड चूज किया, इसकी रीडिंग मैं यहाँ पर स्टार्ट कर रही हूँ। पाइल नंबर टू प्लीज वीडियो को लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर किया करो डियर। ओके, मैं जब इस कार्ड को देख रही थी सबसे पहले पता है मुझे यहाँ पर नंबर्स पर नजरें गई। नंबर इसका फोर, फोर थ्री फोर्टी थ्री, तो पूरा बनता है इसका सेवन। तो यहाँ से पता चलता है कि आप बहुत इस पर चलो, बहुत आध्यात्मिक हो। जैसे सच बताओ ना, जैसे आपके, आप अपनी लाइफ में कुछ नहीं कर रहे हो, जो कुछ भी हो रहा है ना आपकी लाइफ में, आपकी स्पिरिट, ओके, आपकी स्पिरिट की जैसे योजनाओं के तहत आपका जो भी चल रहा है आपकी लाइफ में, वो पूरी एक योजनाओं के तहत हो रहा है वो। ओके, तो अगर आप टेंशन लेते हो किसी भी बात की, किसी के कार्य की या फ्यूचर की या किसी की भी, तो बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है पाइल नंबर टू। ओके, यहाँ पर बोला यही जा रहा है कि आप जो कुछ भी है ना, जो कुछ भी चेंज हो रहे हैं, बदलाव हो रहे हैं, सब स्पिरिट की योजनाओं के तहत हो रहे हैं। ओके, पाइल नंबर टू, और आप कितने मूल्यवान हो। ओके, डेफिनेटली आपके साथ जैसे कहते हैं ना कि अभी तक इसका एहसास आपको प्रॉपर तरीके से हो नहीं पा रहा था, आप फील नहीं कर पा रहे थे कि आप इतने स्पिरिचुअल हो, इतने आध्यात्मिक हो, और आपके साथ डेफिनेटली स्पिरिट है, कोई ना कोई शक्ति आपके साथ ज़रूर जुड़ी हुई है, जो आपको इतना इतना आपको जैसे जैसे कहते हैं ना कि हम एक जैसे कहते हैं ना कि एक एक परत है, तो एक परत के ऊपर, एक सोल के ऊपर काफ़ी परतें चढ़ी हुई हैं, तो वो परत जैसे हट रही है आपकी धीरे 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 स्पिरिट आपकी वो आपके ऊपर से परत हटा रहे हैं। और आप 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 पाइल नंबर टू, आप इतने प्योर सोल हो ना, मैं क्या बताऊं आपको, इतने प्योर सोल हो आप। अगर आप आपको पता हो या ना हो, आप जब भी प्रेयर करते हो, प्रार्थना करते हो, तो ईश्वर आपको जैसे ऐसे महसूस होते हैं, ये चुटकी बजाकर, ओके, आप, आपको जब फील हो ना हो, लेकिन हाँ, जब आप, आपके, आप पूरी तरीके से बैलेंस होते हो ना, तब आपको फील जरूर होता होगा। लेकिन स्पिरिट आपके साथ जरूर रहते हैं। अब, अब होते किसके साथ है स्पिरिट? जो बहुत, जिसके अंदर बहुत, जैसे कहते हैं ना कि पवित्रता, ओके, प्योरिटी, एक प्योरिटी है आपके अंदर, एक वाइट, वाइट ऊर्जा, एक, एक वाइट प्रकाश है आपके अंदर, ओके, मूल्यवान। अब इसकी तो कोई कीमत होती नहीं है ना, ये तो मूल्यवान है। यहाँ पर जैसे सच बताऊं ना, पाइल नंबर टू, आप, आपकी जैसे आपकी प्योरिटी, ओके, आपकी सच्चाई का आपको यहाँ पर इतना एहसास होगा, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है आपकी आध्यात्मिक जर्नी कंप्लीट हो चुकी है। पाइल नंबर टू, आप बहुत बड़ी ब्लेसिंग्स, ओके, बहुत बड़ी ब्लेसिंग्स ईश्वर की, स्पिरिट की, ओके, और वो आप रिसीव कर रहे हो। बहुत बड़ी ब्लेसिंग्स को आप जैसे समेट रहे हो आप अपने अंदर, जैसे ईश्वर की ऊर्जा को आप समेट रहे हो आप अपने अंदर, उनके प्रेम को समेट रहे हो आप अपने अंदर। और जो ईश्वर की ऊर्जा उनके प्रेम, उनकी ब्लेसिंग्स को अपने अंदर समेट लेता है, तो वो अंदर से कैसा होता होगा, कैसा महसूस होता होगा, यहीं से आप अंदाजा लगा लो। और इसका, ये, इसकी कोई कीमत होती है? कोई कीमत नहीं होती। आप, आप मूल्यवान हो और इसका एहसास, इसका एहसास यहाँ पर आपके ओरा से पता चलेगा, आपके विचारों से पता चलेगा, आपके अनुभव से यहाँ पर पता चलेगा। ओके, जैसे आप खिल रहे हो अंदर से, जैसे एक, एक जैसे कहते हैं ना कि कली खिल चुकी है, फूल, एक फूल खिल चुका है, ओके, और वो फूल जैसे कहते हैं ना कि अब एक अलग सी ही अपनी खुशबू को फैलाने के लिए तैयार है, अपनी सुंदरता को दिखाने के लिए तैयार है। और इस, ये इसका एहसास आपको सच बताओ ना, आपकी हो गॉड, आपके विचार, आपकी सुंदरता, आप में एक पाइल नंबर टू, आप है ना जैसे थे ना आप पहले, उसे छोड़ देना। आप अपने आप को जो पहले थे, पास्ट में थे, अब वो नहीं हो, अब वो तो कतई भी नहीं हो। इस बात को आप जितना जल्दी समझो उतना ही अच्छा है आपके लिए। अब उससे जैसे कहते हैं ना कि पहले आप यहाँ थे, अब आप यहाँ हो, ओके। आप पहले जैसे कहते हैं ना कि आप अपने परतें चढ़ी हुई थी, लेकिन स्पिरिट ने आपने क्या करा, वो सब पर्दे आपकी हटा दी हैं, ओके। और आप अब बहुत बहुत ज़्यादा आप अपनी आ, अपने खूबसूरती, अपनी प्योरिटी, अपनी सुंदरता, जो कुछ भी चीज़ें ऐसी थी हिडन थी, वो सब सामने ला रहे हैं। Okay, pile number two, thank you universe, thank you so much, thank you spirit, thank you, thank you so much. Pile number two, आप कितने मूल्यवान हो। Okay, two of cups. <laughs> Pile number two, pile number two, अभी तक मैं सच बताऊं ना, अभी तक आपको जैसे कहते हैं ना कि आपकी किस्मत, ओके, आपकी किस्मत, आपकी डेस्टिनी, आपके भाग्य में आ, लिखा हुआ है, ओके, लिखा हुआ है आ, कि आप अपने डिवाइन पार्टनर, ओके, आ, आप ट्विन फ्लेम जर्नी में भी हो सकते हो, ओके, या आप अभी तक सिंगल थे। सिंगल से मतलब ये ये नहीं कि आप आप मैरिड नहीं हो। मैरिड होते हुए भी हमें कभी-कभी ऐसा फील होता है कि हमें कोई समझने वाला नहीं है, हमें कोई प्यार देने वाला नहीं है, ओके। जैसे रीडिंग आती है कि मैम आ, हम अपने हस्बैंड के साथ, किसी के साथ, तो वो फीलिंग को हम आ, मतलब ऐसा फील ही नहीं करते हैं, है ना। तो वो जैसे कहते हैं ना कि अधूरापन, ओके, अधूरापन, जैसे कुछ मिस, मिस मिसिंग रहता है यहाँ पर, ओके। तो यहाँ पर जैसे आपकी, लेकिन मिसिंग रहता है, ओके, मतलब वो छूटा रहता है, जैसे अधूरापन हम महसूस करते हैं कि कोई तो है आ, जो एक टाइम पर आएगा और हमें पूरा जरूर करेगा, ओके। तो यहाँ पर वही है कि आपकी किस्मत, आपके भाग्य में जो अभी तक खुशी आपको नहीं मिली है, ओके, जैसे आपका कोई अधूरापन अधूरापन जो है आपके अंदर, आपको पूर्ण कर दे यहाँ पर, ओके। तो इस बात का एहसास ये आ, सच बताओ ना, सबसे पहले आप अपनी आ, अपनी चीज़ों को लेकर आपको होने वाला है यहाँ पर, क्योंकि अब आप जैसा आप पहले आप अपने आप को आ, खाली समझते थे, आप ऐसा फील होता था कि आप अधूरे हो, ओके, आ, जैसे आपने ज़िंदगी आपने जैसे अकेले ही निकाली, आपका कोई सपोर्ट नहीं है, सपोर्ट करने वाला नहीं है, या आपकी फीलिंग को समझने वाला नहीं है। लेकिन अब आप ऐसा फील, ऐसा ऐसा आपको मतलब फील नहीं होगा, ओके। अब आपको कैसा फील होगा कि हाँ, यूनिवर्स एंजल्स, सबसे बड़ी बात यह है कि यूनिवर्स एंजल्स आपकी लाइफ में कोई ऐसा पर्सन भेज रहे हैं, या आपका ट्विन फ्लेम भी हो सकता है या आपका सोलमेट भी हो सकता है, जिसकी वजह से आपके भाग्य में, आपकी किस्मत में जो प्रेम लिखा है, ओके, जिसकी वजह से आप पूर्ण होते हो, जिसकी वजह से आपको आपकी जैसे कहते हैं ना कि वो खुशी आपको मिल रही है, ओके, जिसको पाकर आप पूर्ण हो रहे हो, ओके, जो कोई जैसे कोई तमन्ना बाकी नहीं है, ओके, जैसे कुछ अब बाकी नहीं रह जाता है। आप अपने आ, मैं सच बताऊँ ना, कोई ट्विन फ्लेम जर्नी पर भी हो आप यहाँ पर, तो आपकी एक जो मैंने यहाँ पर बोला, आप अपनी एक यात्रा को भी कंप्लीट कर रहे हो पाइल नंबर टू। तो आपका अब आप अपने पार्टनर से भी मिल रहे हो और उसकी वजह से आप अपनी लाइफ में, अपनी लाइफ में वो तमाम खुशी को आप सेलिब्रेट कर रहे हो अपने पार्टनर के साथ यहाँ पर, ओके। अब आप पूर्ण हो रहे हो, कंप्लीट हो रहे हो आप यहाँ पर। गिव एंड टेक जैसे आपका बराबर हो रहा है, जितना आप आ, मतलब यहाँ पर एक बैलेंस वाली ऊर्जा को भी मैं यहाँ पर देख रही हूँ। हो सकता है आप अपने पार्टनर के साथ या अपने आ, अपने किसी भी किसी के साथ भी यहाँ रिलेशन में भी आप अपना बैलेंस नहीं बिठा पा रहे थे, ओके, जो आपकी डेस्टिनी में लिखा हुआ था लेकिन चीज़ें हो नहीं पा रही थी। तो यहाँ पर अब बैलेंस की ऊर्जा को मैं यहाँ पर देख रही हूँ। डेक का लास्ट कार्ड भी थ्री ऑफ सॉर्ड्स ही है यहाँ पर, ओके। तो ये एक रिलेशन का मसला मैं देख रही हूँ आपकी लाइफ में, ओके। लेकिन मतलब जैसे कहते हैं ना कि अब आप आपकी जब कहते हैं ना कि हमारी आ, कोई बहुत बड़ी तमन्ना होती है, कोई बहुत बड़ी विश होती है कि आ, हमें कोई ऐसा जीवन साथी, कोई ऐसा पार्टनर मिल जाए जो हमें अपने जैसे कहते हैं ना कि वो खुशी हमें मिल जाए जहाँ से हमें कोई चाह बाकी नहीं रहे। तो यहाँ पर वो चीज़ मिल रही है। ये कोई एक बहुत बड़ा अनमोल गिफ्ट है आपके लिए, मैं सच बताऊं, बहुत मूल्यवान, मूल्यवान आपको जैसे इस पर्सन के आने से, जैसे ये भी एक आपका एक डिवाइन पार्टनर है, आप अपने डिवाइन पार्टनर से यहाँ पर मिल रहे हो, जैसे आप आप पूर्ण हो रहे हो। यहाँ पर एक कंप्लीट ऊर्जा को मैं यहाँ पर देख रही हूँ। ये एक ऐसा, एक ऐसा डिवाइन लव है आपके लिए जो आपकी लाइफ में आ रहा है, एक ऐसा प्रेम है आपके लिए जिसको, जिसको लेकर आप, मैं सच बताऊं, आपकी लाइफ, आपके रिलेशन में इतना बड़ा, इतना बड़ा टर्निंग पॉइंट आ रहा है, जिसको अब डिवाइन लव, डिवाइन प्रेम जिसकी लाइफ में आ जाता है, वो, वो जैसे अपने आप को क्या समझता है, बहुत ब्लास्ट समझता है। जो जैसे कहते हैं ना कि यूनिवर्स, ओके, यूनिवर्स, एंजल्स, जिसके मतलब एक आप अपनी उस चीज को आप अपने पार्टनर के अंदर महसूस करने लगते हो, फील करने लगते हो और ऐसा प्रेम हमें मिलने लगता है इंसान के रूप में, एक ऐसी ऊर्जा को हम महसूस करने लगते हैं, तो वहां पर हम अपने आप को बहुत लकी और बहुत मूल्यवान, बहुत भाग्यशाली हम अपने आप को समझने लगते हैं। तो कुछ ऐसी ऊर्जा है, डिवाइन लव आपकी तरफ यहाँ पर आ रहा है, ओके। और जिस ये एक बहुत बड़ा गिफ्ट है आपके लिए, बहुत बड़ा प्रेम है आपके लिए, जो मूल्य, जिसका कोई मूल्य नहीं है यहाँ पर, और बहुत बैलेंस में हो आप यहाँ पर। क्यों? क्योंकि आपकी भी ऊर्जा ऐसी है और इस पर्सन की भी ऊर्जा ऐसी है, पाइल नंबर टू, ओके। बहुत जैसे डिवाइन टाइमिंग है आप दोनों का एक होने का, और जैसे गिव एंड टेक बराबर हो रहा है, ओके। और हर चीज को जितना आप पहले रिसीव नहीं कर पाते थे, ओके, पहला पहले शायद आप अपने आप को बहुत दुखी, परेशान, नर्वस सा समझते थे, लेकिन अब वो नहीं है। इस पर्सन के आने से आपकी लाइफ में बहुत हैप्पीनेस, हार्मनी, खुशी यहाँ पर आ रही है, ओके। जैसे आप एक दूसरे को शेयर कर रहे हो, एक दूसरे को यहाँ पर अपना प्रेम यहाँ पर दे रहे हो, okay. Pile number two, okay, my God, मैं मैं ट्विन फ्लेम की बात कर रही थी, ओके, ट्विन फ्लेम की। ये कार्ड इतना, ये इस कार्ड में जैसे कहते हैं ना, पूरी आध्यात्मिक जर्नी छुपी हुई है, ओके। ये पार्टनर, ये डिवाइन लव, ये डिवाइन पार्टनर, ये सोलमेट, कोई कोई सोलमेट जर्नी में भी आपका सोन सोलमेट आपको ऐसे नहीं मिला है, ओके, ऐसे ही आपकी लाइफ में नहीं आया है, जिसके आने से आपकी आ, आपकी जैसे आपकी, ओह गॉड, आपकी जैसे आप ही बदल गए हो, आपकी दुनिया ही बदल गई है, आपकी हर चीज, हर रंग रूप, बात, हर चीज यहाँ पर बदलती हुई मुझे यहाँ पर नजर आ रही है, क्योंकि आप एक Spiritual Journey, आध्यात्मिक जो मैं यहाँ पर बोल रही थी, एक आप एक स्टार सीड्स हो, आप ही नहीं आपका पार्टनर भी बहुत बहुत एक ऐसी ऊर्जा है जो मैं इस वक्त में देख रही हूँ कि आप दोनों बहुत बैलेंस की ऊर्जा में हो, पाइल नंबर टू, ओके। यहाँ पर सच बताऊँ ना, आप दोनों ने बहुत ज़्यादा इनर वर्क किया है, इस पर्सन ने भी बहुत इनर वर्क किया है, आपने बहुत इनर वर्क किया है, और फाइनली आप जैसे अपनी आ, अपनी सच्चाई, ठीक है, और अपने असली रूप में यहाँ पर बाहर आने वाले हो, ओके। आप जैसे बहुत कुछ चीज़ों को आपको नॉलेज नहीं थी, ज्ञान नहीं था, बहुत कुछ आबा सॉरी मैं बहुत स्लो बोल रही हूँ क्योंकि आ, मैं कार्ड से कार्ड के मीनिंग को देखकर रीडिंग नहीं करती हूँ ओके जो मुझे इंट्यूशन आते हैं और इंट्यूशन इतनी फटाफट नहीं आते, थोड़ा सा स्पेस थोड़ा सा वक्त लगता है, इसलिए थोड़ा सा रीडिंग को मैं उस तरफ लेकर जाती हूँ ओके पाइल नंबर टू यहाँ पर आपकी आप ऐसी जर्नी पर थे कि आप अपने सोलमेट के लिए, अपने ट्विन फ्लेम के लिए, जैसे कहते हैं ना कि शिव शक्ति, उसको पाने के लिए एक सोल की आपकी डिमांड थी, उस सोल को पूर्ण होना था। और जैसे आप मर्ज हो रहे हो यहाँ पर, एक हो रहे हो आप यहाँ पर डिवाइन की मर्जी से, ओके। आप बहुत स्पिरिचुअल हो दोनों पर्सन, ओके, और दोनों की ही ऊर्जा, दोनों की ही ऊर्जा अब एक हो रही है। आप दोनों एक दूसरे में मिक्स हो रहे हो, समर्पित हो रहे हो यहाँ पर, एक दूसरे के लिए कुछ भी कर देना, एक दूसरे के लिए वो प्रेम था आपका, ठीक है, एक दूसरे के लिए बहुत प्रेम और बहुत चीजों को, लेकिन यहाँ पर डिवाइन, डिवाइन ने जैसे आपको अलग कर रखा था कि जब तक आप अपना इनर वर्क नहीं करोगे, अपनी वैल्यू को नहीं समझोगे कि आप कितने मूल्यवान हो, आप एक स्टार सीड्स हो, आपके अंदर कैसी ऊर्जा है, कितना आप आ, कितना आप आपकी कीमत है, आपकी कोई कीमत नहीं, आप बहुत मूल्यवान हो क्योंकि आप एक स्टार सीड्स हो। आपकी, आपका, मैं सच बताऊँ ना, इन, इनकी कोई, इनकी कोई कीमत नहीं होती है, ओके ओके। यहाँ पर कीमत से इनका अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता है, ना अनुभव किया जा सकता, ना फिर इनकी तो ऊर्जा ही, ओके, इनका तो ओरा ही अपने आप में आ, इनकी वैल्यू को बताता है कि ये कितने मूल्यवान हैं। आप पास्ट में साधु संतों की वाली ऊर्जा में यहाँ पर रहे हो और काफ़ी आपने अपने अपने ऊपर वर्क किया है, लेकिन इस जन्म में आप आ, बहुत सारी चीज़ों से थोड़ा सा दूर हटे थे, लेकिन कुदरत ने जैसे आप दोनों को अलग रखा, जब तक आप अपने आप को पहचानोगे, आध्यात्मिक जर्नी पर नहीं जाओ, तब तक एक नहीं होगे। तो यहाँ पर आप सच बताओ ना, आपने अपनी ही अपने आप को निखारा और आप कितने मूल्यवान हो इसका एहसास किस किस को होने वाला है, इसका एहसास आपके पार्टनर, सबसे पहले आपके पार्टनर को ही होने वाला है यहाँ पर, और जिसके साथ आप हो, ठीक है, आपकी लाइफ में कोई ऐसा पर्सन भी आ रहा है जिसका, जिसकी कीमत को आप समझोगे। Okay my God, temperance, oh God. Pile number two, आप एक कोई इसमें से आप एक स्टार सीड से कोई अर्थ एंजल, दोनों ही चीज़ें एक जैसी ही होती हैं। बहुत ही आप कितने मूल्यवान हो, ये एंजल्स की कोई कीमत होती है आप बताओ मुझे। पूरी स्पिरिट, पूरी एक जैसे मैंने बोला ना यहाँ पर स्पिरिट आपके साथ में है। यहाँ पर ये तीनों दोनों कार्ड मेजर अरकाना के निकले हुए हैं यहाँ पर, दोनों ही कार्ड्स, मतलब आपकी, आप अपनी, जैसे कहते हैं ना कि आपकी, आप अपनी कीमत, ठीक है, आपको शायद आप, आपको एहसास नहीं है पाइल नंबर टू कि आप कौन हो, ओके, आप कौन हो यहाँ पर। इतनी, इतना जैसे कहते हैं ना कि एक वाइट लाइट जो मैं बोल रही थी ना, एक वाइट प्रकाश है ना, बैलेंस, नेचर के साथ बैलेंस। जब तक आपने, मैं सच बताऊं ना, पास्ट में आप बहुत इनर वर्क आपने किया है, बहुत सफ़र किया है एक जर्नी को कंप्लीट करते हुए, अपने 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 ब्लॉकेज को रिलीज करते हुए, अपने अपने चक्रास पर काम करते हुए। ये, ये जब तक नहीं किया आपने तब तक आप अपने पार्टनर से नहीं मिले हो, और मिले जो नहीं मिले हैं वो तभी मिलेंगे, ठीक है, क्योंकि आप ट्विन फ्लेम जर्नी पर हो। पाइल नंबर टू यहाँ पर आपकी आ, क्यों, क्योंकि आप एक, ए, ये एक आप है ना नेचर, ओके, नेचर से जितना आपका हीलिंग मिलेगी उतनी ही ज़्यादा आप अपनी आ, आप अपने आप को समझ पाओगे यहाँ पर, ओके। आप बहुत, आपकी जैसे कहते हैं ना कि आपकी कोई कीमत नहीं है, आप मूल्यवान हो, ओके। आपने अपने आप को ऐसा बना लिया जैसे एक हीरे, हीरा के साथ चमकता है, शाइन करता है, अपने ऊपर काम कर करके कर करके अपने आप को इस कदर आपने अपने आप को चमका लिया जैसे आपके अंदर से एक प्रकाश निकल रहा है, ओके। बहुत इंट्यूटिव हो, बहुत बहुत जैसे अर्थ एंजल, ओके, आपके पास इर्द गिर्द नेचर, नेचर से आपका काफ़ी अच्छा खासा कनेक्शन बनता होगा। पाइल नंबर टू आपका बर्ड की तरफ आप बहुत ज़्यादा जाते होगे, ओके। नेचर में रहना आपको ज़्यादा पसंद आता होगा, जैसे आज़ाद पंछी कैसे रहते हैं, ओके, जैसे जिस किसी के अंदर जैसे कहते हैं ना कि आप अपनी आज़ादी से आ, आपको बहुत ज़्यादा प्रेम होगा, आप जितना आज़ाद रहोगे, ठीक है, कोई संकोच नहीं, किसी तरह की कोई शर्म नहीं, कोई हया नहीं किसी भी तरह का, और बहुत जैसे अपने आप को उस उसमें रखना, ये एक अलग सी ही ऊर्जा है, okay. Pile pile number two, ten of pentacles. यहाँ पर आपकी जैसे आपकी, आप कितने मूल्यवान हो, इसका एहसास किस किस को होने वाला है। पाइल नंबर टू, आप अपनी फैमिली, ओके, आप अपनी फैमिली में एक चर्चा का विषय बनकर रहोगे, ओके, काफ़ी चर्चाएँ आपकी होने वाली हैं, ओके। और पहले मुझे ऐसा लग रहा है आपकी फैमिली में बहुत सारी चीज़ें आप एफर्ट डालते थे, ओके, चाहे वो पैसा हो, चाहे कुछ भी हमारी मतलब कुछ भी जो हमारे सपने होते हैं, मटेरियलिस्टिक चीज़ें होती हैं, चाहे हमारा घर बार होता है, चाहे बच्चों से रिलेटेड कुछ सपने होते हैं यहाँ पर, तो उसके ऊपर काफ़ी जैसे चर्चाएँ चलती हैं। तो वो जैसे कहते हैं ना कि हम जिसके बारे में प्लानिंग करते हैं, सोचते हैं, चर्चाएँ चर्चा होती है, तो वो सब सच होता हुआ आपका यहाँ पर आपको नज़र आएगा यहाँ पर, और जिसकी वजह से आपको पता चलेगा कि आप कितने मूल्यवान हो, ओके। जैसे आप अपने आप को, मुझे ऐसा लग रहा है ना, आप अपने घर में आपकी ऊर्जा की वजह से, ओके, आपकी पवित्रता की वजह से आप अपने घर को भी रोशन कर दोगे। आप अपने घर में भी इतनी ब्लेसिंग्स लेकर आ रहे हो, इतना प्रेम लेकर आ रहे हो, जिसकी वजह से मुझे ऐसा लग रहा है ना काफ़ी आपके घर की, आपके बच्चों की और आपकी, आपकी अबंडेंस बहुत मैं देख रही हूँ, काफ़ी अबंडेंस के रास्ते मुझे खुलते हुए आपके नज़र आ रहे हैं और उसकी काफ़ी चर्चाएँ हो सकती हैं। और उसका एहसास जब आपको हो फील होगा तब आपको ऐसा लगेगा कि आप कितने मूल्यवान हो, ओके। क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है ना कि बहुत आपने, जैसे मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आपने बहुत कुछ अपनी लाइफ में बदला है, ओके। और उस बदलते स्वरूप को देखकर, बदलते हुए रूप को देखकर आपको फील होगा, आपको महसूस होगा कि आप कितने मूल्यवान हो, ओके। आपकी अबंडेंस, माँ लक्ष्मी की बहुत बड़ी कृपा आपके घर पर होने वाली है, ओके। एंड आप, आप मुझे ऐसा लग रहा है ना आप एक लाइट वर्कर भी हो, ओके। आप दूसरों को लाइट दिखाना, दूसरों को, दूसरों की ज़िंदगी को रोशन करना, दूसरों की ज़िंदगी में प्रकाश डालना, ओके, दूसरों को बहुत एक अलग सी ऊर्जा आप देते हो, okay. Spread vision and life force, ये पाइल नंबर वन में भी आया था, clock of wisdom, okay. Pile number two, आप, मुझे ऐसा लग रहा था ना आप जो भी ये जो चक्रास पर आपने किया, एक ट्विन फ्लेम, जो, जो यूनिवर्स से जैसे आपकी, आपकी डेस्टिनी में जो ब्लेसिंग्स थी, जो खुशियाँ थी, वो अभी तक शायद ब्लॉकेज होने की वजह से, ओके, आपका ज्ञान नॉलेज ब्लॉकेज होने की वजह से शायद आप अपनी कीमत को पहचान नहीं पा रहे थे। आप कितने मूल्यवान हो, जिसकी कोई कीमत, आपके ज्ञान की कोई कीमत नहीं है, आपकी नॉलेज की कोई कीमत नहीं है। आध्यात्मिक जर्नी पर हो, बहुत बदला है अपने आप, उसकी कोई कीमत नहीं है यहाँ पर, वो मूल्यवान है, ओके। और जैसे आपने जैसे कहते हैं ना कि जो मैं यहाँ पर बता रही थी कि दोहरी जिंदगी, मतलब आप अपनी अपनी सच्चाई को बाहर नहीं निकाल पा रहे थे। ओके, तो सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ पर भी टू टू आ रहा है, यहाँ पर भी दो, यहाँ पर जैसे आप एक हो, ओके, आप ट्विन फ्लेम जर्नी पर हो और आप एक हो, आपके पार्टनर आपसे बिल्कुल भी अलग नहीं है। पार्टनर की मैं बात करूं तो यहाँ पर जो आप सोचोगे वही वो सोचते हैं, जैसा आपका नेचर स्वभाव है वैसा उनका भी है। जैसे आप प्योर हो ऐसे वो प्योर भी है, जितने आप इमोशनल हो उतने वो इमोशनल भी है। मतलब यहाँ पर आप एक, एक आध्यात्मिक जर्नी, एक ट्विन फ्लेम जर्नी पर हो और आप एक, एक आत्मा, जैसे दो जिस्म और एक आत्मा, तो वो आत्मा एक हो चुकी है यहाँ पर। पहले विचारों में बड़ा मतभेद, हर चीज में बड़ा मतभेद, ओके, लेकिन यहाँ पर सब कुछ खत्म हो चुका है और इसका एहसास आपको होगा, आप कितने मूल्यवान हो के आपको ईश्वर ने क्या तोहफा दे दिया, क्या गिफ्ट आपको दे, जिसका आप ग्रेटिट्यूड पे कर रहे हो। Pile नंबर टू, ओके, यहाँ पर आपके अंदर, आपके अंदर का ज्ञान, ओके, जब हम, हम अपने ट्विन फ्लेम से मिल जाते हैं तो सब कुछ हमारा बाहर निकल कर आ जाता है। बहुत अलग जर्नी होती है, बहुत ही अलग जर्नी होती है। एक फोर्स, एक बहुत बड़ा, अ, एक ऐसा टर्निंग पॉइंट है जो आपको, okay, pile number two, okay, card आ चुके हैं। ये सोलमेट ही है भैया आपका, ओके, ये सोलमेट, आपका कोई सोलमेट आपकी लाइफ में आ रहा है जो आपकी ज़िंदगी को रोशन करेगा, आपको महकाएगा। आप एक स्टार की, स्टार सीड्स की तरह हो यहाँ पर, जिसकी वजह से आपकी, आ, मैं एक बात बताऊँ, आप कितने मूल्यवान हो। जैसे कहते हैं ना कि कोई पार्टनर हमारी लाइफ में ऐसा आ जाता है, हमें, आ, हमारे जितने भी ब्लॉकेज होते हैं, जितनी भी नेगेटिविटी थी, इसके आने से सब खत्म हो जाती है। ओके, तो ये आपका सोलमेट, ओके, आपको मूल्यवान बना रहा है। पाइल नंबर टू, और इसके आने से आप पूर्ण हो रहे हो। माय गॉड, फेस्ट, हम्म, बहुत कुछ चीज़ें आपकी लाइफ से जा चुकी हैं भाई, बहुत कुछ, क्योंकि अब आप, आप अपने सोलमेट, अपने ट्विन फ्लेम से भी मिल चुके हो। अब आप बैलेंस हो, आप दोनों की ऊर्जा बैलेंस है यहाँ पर। ओके, पहले मुझे ऐसा लग रहा था आपके अंदर, शायद आपके अंदर यहाँ पर ब्लॉकेज थे, आपके पार्टनर के नहीं थे, तो आपसे कुदरत ने, एंजल्स ने आपसे इनर वर्क करवाया ताकि आप अपने, ताकि आप अपनी किस्मत की खुशियाँ, ब्लेसिंग्स, चेंज उसे आप ले सको, ओके, और आप अपने डिवाइन पार्टनर से आप मिल सको और आप मूल्यवान बन सको। Pile number two, okay, blockage आपके अंदर थे, इसीलिए अभी तक आप अपने आप अधूरे थे, लेकिन अब पूर्ण हो रहे हो, यहाँ पर एक हो रहे हो आप, यहाँ पर बैलेंस की ऊर्जा में हो आप, यहाँ पर बहुत कुछ बहुत कुछ आपने रिलीज कर दिया है। बैलेंस हर तरीके से आप माइंड बॉडी सोल पूरी तरीके से आप बैलेंस हो यहाँ पर, पाइल नंबर टू। एंड uh, मैं यहाँ पर एंजल से देखती हूँ। ओके, मेन होल्डिंग हुए क्वीन। अब आप भैया, मतलब पाइल नंबर टू, मैं एक बात बताऊं आपको कि आप बहुत इमोशनल, दोनों ही बहुत एक डिवाइन लव आपके अंदर है, दोनों के ही अंदर है, ओके। और जिसके पास डिवाइन लव होता है, डिवाइन प्रेम होता है, जिसके पास डिवाइन ऊर्जा होती है, वो तो मूल्यवान होते हैं। आपके अंदर जो भी है उसकी कोई कीमत नहीं, वो खुद परमात्मा है आपके अंदर तो, ओके। और बहुत आप, आप दोनों ही बहुत इमोशनल हो, ओके। और मिनट, ओके, आपको आपके अंदर जो भी ब्लॉकेज थे, जो भी दुविधाएं थी, जो भी कंफ्यूजन था, उससे आप बाहर निकाल रहे हैं एंजल्स आपको, ओके। एंजाइटी मैंने बोला ना आपको, क्योंकि ब्लॉकेज मुझे ऐसा लग रहा है आपके अंदर थे, तो वो दुविधाएं थी आपके अंदर, जिसकी वजह से आप अपने आप अपने आप को अधूरा समझते थे, स्ट्रॉन्ग वार्निंग, लेकिन चीज़ें अब आपकी कंप्लीट हो चुकी हैं, इसीलिए when holding a heart का कार्ड आया था यहाँ पर, ओके। आप चीज़ें कंप्लीट हो, एंजाइटी से निकल रहे हो, दुविधा से निकलते हो, आप पूर्ण हो चुके हो। आपका हार्ट चक्रा ओपन हो रहा है, हार्ट चक्रा ओपन होने की वजह से अब आप सब रिसीव कर रहे हो डिवाइन लव, अपना पार्टनर, अपनी ब्लेसिंग्स, अपने घर का जो भी मसला है उसे, और जिसका ग्रेटिट्यूड पे आपको करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है पाइल नंबर टू, क्योंकि आप एक बहुत प्योर सोल हो, आपकी तो ऊर्जा ही बहुत अलग है, बहुत ओरा आपका इतना स्ट्रांग है, इतना पॉजिटिव है, ओके। पाइल नंबर टू, तो पाइल नंबर टू में इस रीडिंग को यहीं पे क्लोज करती हूँ। I hope आपसे रेजोनेट हो, अगर होती है तो please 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 like comment subscribe and thank you, thank you so much and bye. जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर महादेव।